फ्रेंड्स, आज मॉर्निंग वॉर्निंग में बहुत सारे फूल खिले हुए हैं, बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं इसके कलर। और दो कलर में है, पिंक में एक ही फूल है और इसमें देखिए बहुत ही खूबसूरत इसके फूल होते हैं और सुबह सुबह ही खिल जाते हैं। आज रिकॉर्ड करने के लिए मैं बहुत जल्दी ऊपर आई हूँ, जिससे कि इसको देख पाऊँ। नहीं तो मैं जब तक ऊपर आती हूँ तब तक ये फूल मुरझा जाते हैं और बहुत जल्दी ही खिल जाते हैं। और इसमें देखिए बहुत सारे कली बन रहे हैं, तो लगातार अभी इसमें फूल रहेगा। हेलो my dear friends, मैं बबली आप सभी का स्वागत करती हूँ अपनी बगिया में। तो फ्रेंड्स, आज हम सुंदर फूल तो दिखाएंगे ही, उसके साथ आज हम सर्दी का बीज भी डालेंगे। तो आज बहुत ही अच्छा वीडियो होने वाला है। और पिछले सीज़न में हमारे पास जो भी फ्लावर्स थे सर्दी के, उसी का मैं बीज रखी थी, तो आज मैं वहीं ग्रो करने वाली हूँ। बीज से बहुत ही आसानी से तैयार हो जाते हैं। पिछली बार भी मैं बीज से ही तैयार की थी फ्रेंड्स। उससे पिछले साल मैं पौधे खरीदी थी, उसमें से जो बीज रखी थी उसका मैं पिछली बार अपने गार्डन में उगाई थी। मैं सारे का वीडियो डाली थी फ्रेंड्स, मैं कैसे उगाई हूँ और सारे पौधे सब दिखाई थी। तो आपको अगर देखना होगा तो आप मेरे चैनल पर जाके देख लेना। और फ्रेंड्स, अभी बहुत ही खूबसूरत ये फूल लग रहा है। अगर फूल पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करके सपोर्ट भी करना फ्रेंड्स। अगर आप सब ये वीडियो इंस्टाग्राम, फेसबुक, मोज कहीं भी देख रहे हैं तो वहाँ पे मुझे फॉलो करना, मेरे वीडियो को लाइक शेयर करना। और अभी दूसरे फूल सब उतने अच्छे से नहीं खिले हैं क्योंकि अभी धूप उतना अच्छा नहीं है। सुबह सुबह का टाइम है, आठ सवा आठ के करीब हो रहा होगा अभी। तो पर्सलेन तो सुबह ही खिल जाते हैं, पोर्चुलका खिले नहीं हैं अभी। और देखिए यहाँ पे अभी खिलना स्टार्ट हुआ है पोर्चुलका सब। आज हिबिस्कस में कम फूल है, सफ़ेद और पिंक में है जो अभी खिले नहीं हैं। और इधर हमारे सर्दी के पौधे हैं गेंदा। और इधर देखिए ये सब काफ़ी दिनों से रखा हुआ है बीज डालने के लिए, तो आज मैं बीज डाल ही लेती हूँ। मैं काफ़ी लेट कर रही हूँ। तो फिर अब थोड़ा सा बीज मैं अभी डाल रही हूँ, थोड़ा थोड़ा रख लूँगी जिससे कि एक बार और डालूँ। हम एक ही बार में अगर डाल लेंगे नहीं उगेगा तो हमारा सारा बीज फ्रेंड्स ख़त्म हो जाएगा। और हम एक ही बार में अगर डाल देंगे तो ज़्यादा घना होके पौधा उगता है और एक ही साथ फिर हमें लगाने के लिए बहुत सारे पॉट चाहिए। आगे पीछे करके लगाएंगे तो जो पौधा अभी उगेगा हम उसको लगाएंगे, फिर उसमें हम दूसरा बीज डाल देंगे। तो देखिए इसमें से मैं निकाल ली हूँ थोड़ा थोड़ा बीज। हॉलीहॉक का और एनुअल क्रिस्टमम का बहुत सारा बीज है।
पिटूनिया का भी तीन कलर में है और दो डॉग फ्लावर्स हैं। तो देखिए हल्दी मिला के मैं इस सबको रखी थी। हल्दी के जगह पे आप फंगीसाइड पाउडर भी मिला के रख सकते हो। तो हमारे पास नहीं था तो मैं हल्दी मिला के ही इसको रखी थी, ऐसे बंद करके रखी थी। बहुत अच्छे से अभी भी है, कोई कीड़ा वगैरह नहीं लगा है। तो मैं सारे मिट्टी को अच्छे से गुड़ाई कर लेती हूँ और हाथ से मिला लेती हूँ। वैसे बीज लगाने के लिए मिट्टी को छान के देना चाहिए, पर मैं अभी नहीं छान रही हूँ क्योंकि मैं जिस टोकरी से छानती थी वो हमें अभी मिल नहीं रहा था। तो मैं ऐसे ही हाथ से मिला के और मिट्टी को दबा दी हूँ। तो देखिए इसमें भर भर के मिट्टी रखी थी, ज़्यादा बारिश होने के कारण इसमें से बहुत सारे मिट्टी निकल गए। अब इसमें उतना मिट्टी नहीं था तो थोड़ा कम कम है। तो देखिए सर्दी का बीज लगाना बहुत ही आसान है और ऐसे मिट्टी को हमें दबा देना है। और ऊपर से अगर हमारे पास कोकोपीट रहते तो कोकोपीट से कवर कर देती तो बहुत अच्छा रहता। तो देखिए बस ऊपर से हल्के हाथ से हमें इसका बीज ऐसे डालना है और हल्के से मिट्टी से इसको कवर करना है। बीज लगाने के लिए कोकोपीट बहुत ही अच्छा होता है। हमारे पास नहीं है तो मैं मिट्टी से ही कवर कर दूँगी। सारे बीज डाल लेती हूँ, फिर एक ही बार में सारे को ढक दूँगी। फ्रेंड्स, पिटूनिया का बीज बहुत ही छोटा-छोटा होता है तो उसको लगाने के लिए कोकोपीट ही अच्छा रहता है। और देखिए मैं मिट्टी में लगा रही हूँ, देखती हूँ उगता है या नहीं। अगर नहीं उगेगा तो थोड़ा सा बीज जो रखी हूँ उसको उगाने के लिए फिर कोकोपीट मंगा लूँगी। और ये देखिए जो ज्वाइंट रहते हैं बीज सब, ये एनुअल क्रिस्तमम का है, तो उस सबको हमें हटा के अलग-अलग लगाना है, जिससे कि एक ही जगह अगर पौधा उगाएगा तो फिर अच्छे से नहीं बढ़ पाता है। तो इसे थोड़ा हटा हटा के रहेगा तो अच्छे से उग पाएगा। तो एनुअल क्रिस्तमम का बहुत सारा बीज है तो इसीलिए मैं दो पॉट में डाल दी हूँ। और बहुत ही खूबसूरत एनुअल क्रिस्तमम होते हैं। तो सफ़ेद और पीला दो कलर में हमारे पास पिछले सीज़न में था और उसमें दो ही कलर आता है। और ये है पिटूनिया का। पिटूनिया का बीज बहुत छोटा-छोटा होता है। तो देखिए इतना सा मैं एक कलर में से ले रही हूँ और थोड़ा सा छोड़ दी हूँ, एक बार और डालूँगी। तो देखिए बहुत छोटा-छोटा बीज होता है। और देखिए मैं इसको भी दो पॉट में डाली हूँ क्योंकि छोटा-छोटा बीज होता है, बहुत सारा हो जाता है फ्रेंड्स, तो बहुत आसानी से उग जाते हैं। अगर हम मिट्टी भुरभुरी रखते हैं तो मिट्टी में भी बहुत आसानी से उग जाते हैं। मैं पिछली बार भी मिट्टी में ही उगाई थी और मुझे बहुत पौधा उस बार मिला था पिटूनिया का। तो उस बार तो एक ही कलर हमारे पास था, इस बार मैं तीन कलर का बीज रखी हूँ। तो देखती हूँ मुझे कितना पौधा मिल पाता है इस समय से। और ऐसे ही हल्के हाथ से हमें मिट्टी ऊपर से डालना है और इसके बाद हमें स्प्रे करके पानी डालना है। तो फ्रेंड्स, अभी जब तक पौधा उगे नहीं तब तक हमें इसमें स्प्रे करके ही पानी डालना है और जिससे कि मॉइस्चर बना रहे। हमें इसको ढक के भी रखना पड़ेगा जिससे कि जल्दी उग पाए। अगर हम ऐसे ही रखेंगे तो धूप में मिट्टी सूख जाएगा, फिर जल्दी नहीं उगेगा। तो हमें इसको कवर करके रखना है। तो देखिए, मिट्टी से कवर कर देती हूँ और जो बीज सब बचे हैं सभी को लगा के जल्दी जल्दी से फ्रेंड्स मैं सारे बीज डाल दी। अब मैं जल्दी से पानी दे देती हूँ। धूप बहुत तेज़ हो रहा है तो हमें जब भी पानी देना है स्प्रे बोतल से ही देना है, जिससे कि एक जगह पानी नहीं रहे। और अगर हम एक जगह पानी पाइप से या दूसरी चीज़ से देंगे फ्रेंड्स तो वो सारे मिट्टी एक जगह हो जाएगा। तो हमें हल्का सा पानी देना है जिससे कि इसमें मॉइस्चर रहे और मॉइस्चर रहेगा तभी बीज जल्दी से उगेगा। और इसको हम खुले में नहीं छोड़ेंगे, ढक देंगे। तो फ्रेंड्स मैं सारे में पानी दे देती हूँ और भी बीज लगाना है तो वो सब लगा लेती हूँ। फिर मैं इस सबको एक जगह रख के और किसी चीज़ से कवर कर दूँगी जिससे कि अभी धूप नहीं लगे और थोड़ा मॉइस्चर रहेगा। और हर सुबह जब आऊँगी पानी देने के लिए तब थोड़ी देर के लिए इसका कवर हटा के धूप लगा दूँगी। अभी बारिश भी बीच बीच में हो जाते हैं फ्रेंड्स, तो उस चीज़ का भी हमें ध्यान रखना है कि इससे बारिश से भी बचाना है और ज़्यादा धूप से भी बचाना है। तो फ्रेंड्स आज का टॉपिक कैसा लगा कमेंट में बताना। और देखिए इसमें फिर से बहुत सारे फूल खिल रहे हैं, तो इसमें लगातार फूल आते ही रहते हैं लेंटाना में फ्रेंड्स। तो सर्दी के फूल सब बहुत ही खूबसूरत होते हैं। आप अभी नर्सरी से सेपलिंग भी ला सकते हो और अभी भी आप बीज से ग्रो कर सकते हो। तो बहुत ही खूबसूरत होते हैं, बहुत अच्छे से चलते रहते हैं। गेंदे का तो फ्री में आपके पास बहुत सारे पौधा तैयार हो जाएगा। तो दिवाली के टाइम में भी फूल आते हैं, उसको भी आप दशहरा दिवाली में जो फूल चढ़ाओगे उसका भी आप पौधा उगा सकते हो और फ्री में आपके पास बहुत सारे पौधे तैयार हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स आज का टॉपिक अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर चैनल पे पहली बार आई हो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करके सपोर्ट भी करना। अगर आप सब ये वीडियो इंस्टाग्राम, फेसबुक, मौज कहीं भी देख रहे हो तो वहाँ पे मुझे फॉलो करना, मेरे वीडियो को लाइक शेयर करना। तो फिर फिर मिलते हैं अगले वीडियो में किसी खास टॉपिक के साथ। आज के वीडियो में इतना ही।